इतने तगड़े बुल रन के बाद ये जो मेजर सेलिंग देखने को मिल रही है, ये डाइजेस्ट हो नहीं पा रही रिटेल इन्वेस्टर से। और वहीं पे जो एफ आई आई है वो कह रहा भाई मैं इसको इतना गिराऊंगा, इतना गिराऊंगा ताकि ये संभल ना पाए। तो इस वजह से जो रिटेल इन्वेस्टर है उसके अंदर थोड़ी सी घबराहट देखने को मिल रही है, थोड़ा सा डर का माहौल दिख रहा है। यहाँ पे चार पांच लोग जरूर हो सकते हैं जो बोलेंगे मुझे डर नहीं लगता, लेकिन जो मार्केट मूड इंडेक्स है वो हमें कुछ और ही जता रहा है। एक्सट्रीम फियर जोन इस समय पे शेयर बाजार में देखने को मिल रहा है। सो अगर आपको थोड़ा सा डर लग भी रहा है, दिल घट भी रहा है, तो कोई डरने वाली बात नहीं है मेरे भाई। शेयर बाजार है, दस बारह पंद्रह परसेंट का करेक्शन किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे हो सकता है, इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। ये बहुत ही आम चीज है, हर इंसान की लाइफ में जिसने शेयर बाजार में इन्वेस्ट किया है उसने ये चीजें देखी हुई हैं। जो एफ आई आई की सेलिंग आ रही है इससे कोई भी डरने वाली बात इस वजह से भी नहीं है because F I I भी एक तरीके के इन्वेस्टर है, उनको जहां पे अच्छी अपॉर्चुनिटी दिखेगी वो वहां पर इन्वेस्ट करेंगे। सो इंडियन मार्केट डेफिनेटली थोड़ी एक्सपेंसिव दिख रही थी तो थोड़ा बहुत सेल ऑफ है। सो डरो मत, टिके रहो और जिंदगी में आप पैसा बना लोगे। जो यहाँ पर डर के अच्छे stocks, अच्छे म्यूचुअल फंड बेच देगा वो बाद में जाकर के रोएगा और पछताएगा। सो बिना टाइम वेस्ट करे डायरेक्टली चलते हैं क्यू एन ए की साइड। घातक 580 नाम तो काफी तगड़ा रखा है आपने, उनका कमेंट है। ये कह रहे हैं मोतीलाल का जो डिफेंस है उसमें फंस गया, दस का एनएवी मिल रहा था, आठ का हो गया है उसका प्राइस, तो क्या करें? और इसी के साथ साथ दूसरा है एसबीआई पीएसयू से निकल जाऊं क्या? घातक जी आप बड़े ही घातक तरीके से फंसे हुए हो दोनों के दोनों म्यूचुअल फंड में। आपने शायद ये चैनल पहली बार देखा है या अभी आप नए सब्सक्राइबर हो या आपने फर्स्ट टाइम लाइक रैंडमली एक वीडियो उठा करके देखी है, बट अगर आप इस चैनल की वीडियोस उठा के देखोगे लास्ट छह महीने की, तो लास्ट छह महीने के अंदर हम चीख चीख से बोलते हुए आ रहे हैं कि भाई पीएसयू डिफेंस से निकलो, कुछ नहीं रखा है। आप वहां पर अगर एक डाउन साइड एवरेज करने चले गए तो आप ये समझ लो आप एक फॉलिंग नाइफ को कैच करने की कोशिश करो। फॉलिंग नाइफ का मतलब है कि भाई चाकू गिरे जा रहा है, आप सोच रहे हो मैं पकड़ लूं और गलती से आपने पकड़ लिया उसे, तो भाई उससे हाथ ही कटेगा, उससे होगा कुछ भी नहीं। तो आप ये समझो तो दस का एनएवी था वो आठ का हो गया है। सो इससे सिर्फ और सिर्फ दो प्राइस नहीं गिरा, इससे बीस परसेंट का करेक्शन है और बीस परसेंट का करेक्शन एक हैवी करेक्शन होता है जब आप इंडेक्स के लेवल पे जाते हो। लेकिन आज भी अगर आप, अ, डिफेंस के रिटर्न्स देखोगे तो अच्छे रिटर्न है, अभी भी रिटर्न लेवल पे कोई दिक्कत नहीं है। ये दिक्कत हो किससे रही है? ये दिक्कत अगर आपको हो रही है तो इसका ये मतलब है कि भाई ऑल टाइम हाई पे आपने यहाँ पे बल्क बाय करा है, जिससे आपके लाखों करोड़ों रुपए, I mean लाखों रुपए कम से कम, करोड़ों तो नहीं होंगे फिर भी, लेकिन लाखों रुपए के अंदर आपको नुकसान दिख रहा है क्योंकि भैया आपने ऑल टाइम हाई पे खरीदा है। डिफेंस के अंदर कुछ नहीं होना भाई, ये ओवर वैल्यूड चीज हो चुकी है। जब भी आप सेक्टोरल इन्वेस्टिंग करते हो तो आपको ये समझना पड़ेगा कि मेन फोकस what next पे होना चाहिए कि भाई ये सेक्टर तो पैसा बना गया, कहां पे दिखता है अगली अपॉर्चुनिटी, पैसा बनेगा वहां पे। तो सेक्टर इन्वेस्टिंग, तो सेक्टोरल इन्वेस्टिंग आपके लिए पैसा बना भी सकती है, आपका पैसा डुबा भी सकती है। सो अगर आप मेरा पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहते हो दोनों के दोनों म्यूचुअल फंड से, सो सेम रहेगा कि भाई चाहे डिफेंस हो या पीएसयू, एग्जिट करो, किसी और में जाओ।
लॉस हो चुका है, कोई बात नहीं, लॉस हो जान दो। अगर आपको लगता है कि भाई ये रिकवर करेंगे तो तो बने रहो, तो, तो क्या ही फर्क पड़ता है, बट मुझे नहीं लगता। तो इसी वजह से मेरा पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पे रहेगा कि भाई एग्जिट करो, थोड़ा बहुत लॉस है कोई बात नहीं, पैसा बनाना है कहीं से बने, जरूरी थोड़ा ना है कि हमें डिफेंस से या पीएसयू से ही बनाना है, राइट। ये चीज आपको समझनी पड़ेगी। राहुल कुमार जी का कमेंट है, थोड़ी सी आवाज खराब हो रही है because cold हो गया मुझे, तो उसको प्लीज अवॉइड करना। ये कह रहे हैं क्वांट इंफ्रास्ट्रक्चर फंड का रिव्यू करें, लमसम अमाउंट है। सर क्वांट इंफ्रास्ट्रक्चर फंड बढ़िया फंड है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक है, मतलब अगर आप मेरे से आज से छह महीने पहले बोलते तो मैं बोलता हाँ इंफ्रास्ट्रक्चर में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, बढ़िया सेगमेंट है। लेकिन आप ये समझो बाजार में इस इंफ्रास्ट्रक्चर ने भी पैसा बना दिया है, सो अगर आप फंसे तो लंबा फंस सकते हो, ठीक है। तो इसी वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर को अवॉइड करो। कुछ पैचेस हैं, अगर आप mutual fund की बात करोगे, सेक्टर्स की बात करोगे जहां पे एक्चुअली में पैसा बन सकता है। सेम चीज मैं बोलना चाहूंगा, शायद मैं दो तीन महीने से बोल रहा हूँ और अभी कोई रिटर्न नहीं बने और गिरावट इवन काफी ज्यादा दिख रही है उनके अंदर भी, वो है क्वांट का बीएफएसआई mutual fund और आप कह सकते हो ओवरऑल बैंकिंग फाइनेंस, उसमें क्वांट का लो या सुंदरम का लो, जो आपको इच्छा वो ले सकते हो। आप इसी के साथ साथ कंज्यूमर ले सकते हो, बहुत अच्छे रिटर्न्स बना रहे हैं, फार्मा बहुत अच्छा रिटर्न बना रहा है, IT अच्छे रिटर्न बना रहा है। ये सेगमेंट्स हैं जो आने वाले टाइम पे चलेंगे और इन्हीं के ऊपर मैं भी बुलिश हूँ। इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक है, बट मेरे को लगता है इंफ्रास्ट्रक्चर का हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर बहुत सारी चीजें प्राइस इन हो चुकी हैं। सर प्रकाश पहुजा जी का क्वेश्चन है, ये कह रहे हैं कि जो लेटेस्ट न्यूज है कि क्वांट की एएमसी ने काफी सारा कैश को रिड्यूस करा है, 19 से 14 हो गया और उन्होंने इन्वेस्ट करा है अदानी एंटरप्राइजेस के अंदर। सो क्वेश्चन ये है कि आ, ये काफी ज्यादा ऑलरेडी इन्वेस्टेड है रिलायंस के अंदर और अब ये एग्रेसिवली ऐड कर रहे हैं अदानी के एंटरप्राइज को। तो क्या लगता है ये वॉलेटाइल होने वाला है? सो क्या ये इनको बैकफायर कर सकता है या फिर नहीं कर सकता? तो बिल्कुल सर आप सही कह रहे हो, 1973 करोड़ के आसपास की इन्वेस्टमेंट करी है अदानी एंटरप्राइज ने। करीब करीब सड़सठ लाख रुपए के, करीब करीब सड़सठ लाख शेयर्स इन्होंने खरीदे हैं। जो प्राइस पॉइंट है वो है two thousand nine hundred sixty two rupees पर शेयर के हिसाब से क्वांट ने खरीदा है अदानी एंटरप्राइज को। सो, क्या ये सही है या फिर गलत है? देखो इसको देखने के दो पर्सपेक्टिव है, मैं आपको दोनों बता सकता हूँ। दोनों अलग-अलग इन्वेस्टर्स के हिसाब से अलग-अलग तरीके से काम करेंगे, इसमें कोई भी राइट और रॉन्ग नहीं होने वाला। मैं अपना भी आपको एंड में बताऊंगा। देखो सबसे पहली चीज, अगर आप अदानी के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हो, अदानी के सारे स्टॉक, चाहे अदानी ग्रीन है, अदानी पावर है, अदानी पोर्ट है, इन सब में से सबसे जो बेस्ट कंपनी है वो एक्चुअली अदानी की एंटरप्राइज है। एक प्रॉपर डिसेंट वैल्यूएशन के आसपास है और डेट भी उस कंपनी के ऊपर कम है। तो अगर आप इस पर्सपेक्टिव से देखोगे कि भाई मुझे अदानी ग्रुप में ही इन्वेस्ट करना तो अदानी पावर से बेटर, जिसमें अदानी पावर में ऑलरेडी इन्वेस्टेड है ये लोग, उससे बेटर एंटरप्राइज है। और इसी के साथ साथ अगर ग्रोथ आती है तो एंटरप्राइज एक ऐसा स्टॉक है जो मुझे लगता है एक सेंसेबल लेवल पर है। क्या ये वॉलेटाइल होगा? डेफिनेटली वॉलेटाइल होगा, इसके अंदर कोई दो राय नहीं है, because Adani अपने आप में ही ओवरऑल काफी ज्यादा वॉलेटाइल है बिकॉज वो डेट बेस्ड कंपनी है। हर स्टॉक के ऊपर, हर कंपनी के ऊपर हैवी डेट है एक्सेप्ट अदानी एंटरप्राइज, उसके ऊपर एक डिसेंट डेट। डेट होने के पीछे के रीजंस भी आपको पता है कि भाई यार दोस्त है हमारी सरकार के साथ, तो थोड़ा बहुत डेट होगा। सो हाँ, डेफिनेटली एक रिस्की बेट इन्होंने ली हुई है, बट मुझे लगता है कि अगर किसी को अदानी में इन्वेस्ट करना था तो अदानी एंटरप्राइज बेस्ट था। क्या ये इनको बैकफायर कर सकता है? मुझे नहीं लगता ये इनको बैकफायर करेगा। ये थीसिस मैंने बाद में कुछ टाइम बाद रियलाइज करी कि ये चीजें हो सकती हैं। अगर आप देखोगे हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट है, अब वो भी अदानी के stocks को गिरा नहीं पा रही हैं क्योंकि वॉल्यूम्स इतनी ज्यादा जनरेट नहीं हो पा रही, क्योंकि majority of the holding Adani के खुद के पास ही है। तो जिस दिन ये चाहे उस दिन ये stocks को भगा सकते हैं पागलों की तरह, उस दिन कोई भी इनको गिरा नहीं पाएगा। तो ये एक मेजर प्लस पॉइंट है। उसी के साथ साथ गवर्नमेंट के साथ इनकी अलायंस काफी ज्यादा अच्छी है। तो मुझे लगता है अगर आप इस पर्सपेक्टिव से देखोगे तो अदानी stocks अच्छे हैं, आप देख सकते हो, बट ये हमारे और आपके लिए नहीं है, ये हो सकता है mutual funds के लिए हो। हाँ, अगर ये बैकफायर कर गया तो काफी ज्यादा गिरावट दिखेगी, और गिरावट भी आप देखोगे तो ओवरऑल सेगमेंट में दिखेगी क्योंकि क्वांट एएमसी ने खरीदा है। कौन कौन से म्यूचुअल फंड में ये stocks को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा और कितने परसेंटेज में ये नहीं पता अभी, लेकिन हाँ ये बैकफायर कर सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मुझे लगता नहीं कि अब ये करेगा क्योंकि हर एक चीज अदानी के फेवर में इस समय पे। हमारी गवर्नमेंट अदानी को सपोर्ट करती है कहीं ना कहीं, आपको भी बहुत अच्छे से पता है। वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव से भी अदानी एंटरप्राइज एक डिसेंट वैल्यूएशन के आसपास है। अब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट भी इसको गिरा नहीं पा रही है। और जो क्वांट का फ्रेमवर्क है, अगर मैं मान लेता हूँ वो अपना बेस्ट कर रहे हैं, अपने फ्रेमवर्क के हिसाब से कर रहे हैं, सो क्वांट ने पहले भी अदानी के stocks में पैसा डाला है और सही टाइम पे एग्जिट किया है। लेकिन डेफिनेटली ये पॉइंट ऑफ कंसर्न हो सकता है। अगर आप मेरे से पूछोगे क्या मुझे दिक्कत लगती है इसके अंदर, या मुझे लगती है नहीं लगती, इससे फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज क्वांट का फ्रेमवर्क ही ऐसा है कि जो उनको सजेशन मिलेगा वो उसके बेसिस के ऊपर काम करेंगे। इसलिए अदानी पावर इनके पोर्टफोलियो में है, अब अदानी एंटरप्राइज भी इनके पोर्टफोलियो में। So I am good, like मुझे इतना मेजर फर्क पड़ता नहीं क्योंकि ठीक है ये ओवरऑल डिस्ट्रीब्यूशन होने वाला है म्यूचुअल फंड में, सिर्फ एक में नहीं आएगा और मल्टीपल stocks होंगे और हाई ग्रोथ कंपनी है, गवर्नमेंट के सपोर्ट के साथ चल रही हाई ग्रोथ कंपनी है, तो ठीक है थोड़ा बहुत चल जाता है, क्या कर सकते हैं, मतलब हमारे हाथ में तो कुछ है ही नहीं। बट हाँ एक नेगेटिव साइड तो मुझे भी लगती है कि भाई अदानी में आप इन्वेस्ट क्यों कर रहे हो, बाकी और भी बहुत सारे अच्छे ऑप्शंस आपको दिखते हैं। तो अखिलेश जी का कमेंट है, बहुत अच्छा कमेंट है, इन्होंने लिखा है आई और हार्ट बनाया उसके आगे फॉलिंग मार्केट, उन्हें फॉलिंग मार्केट काफी ज्यादा पसंद है, इनका लिक्विड कैश है, सो मैं अपॉर्चुनिटी देखने वाला हूं कि भाई मेरे लिए अपॉर्चुनिटी कहाँ बन रही है। बहुत अच्छी बात है अखिलेश जी, बहुत अच्छी बात है, लेकिन यार इतना भी प्यार मत करो फॉलिंग मार्केट से, कहीं आपके नजरों की वजह से ये तो गिरना शुरू नहीं हो गई, क्योंकि लोगों के पैसे लगे हुए हैं, अपने पैसे लगे हुए हैं, पैसे गिरता तो है बुरा तो लगता ही है। हाँ मतलब सही है, अपॉर्चुनिटी पैसा रखा हुआ है, पैसा है आपके पास, बढ़िया बात है, बट फिर भी यार बुरा लगता है यार, मतलब अच्छी, मतलब मैं चाहता हूँ डबल हो जाए यहाँ से मार्केट, और आप कैसे बात कर रहे हो, मुझे नहीं पसंद यार गिरती मार्केट। हाँ गिरती मार्केट में पैसा है तो बढ़िया है जैसे आप कह रहे हो, बट पसंद किसे है गिरती मार्केट, हमें तो चढ़ते हुए पसंद है कि भाई पैसा बन रहा हो। तो अखिलेश जी गलत बात है ये। उम्मीद शाह जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं quant BFSI is not giving any return, what to do. अब उसके नीचे है एग्जिट जो लिखा हुआ है I am Shishir. Shishir ji आपका तो पता नहीं है, ममता जी आपका तो पता नहीं, लेकिन मैं आपको सीरियसली बताऊं तो मैं तो इन्वेस्टेड हूं, मैं तो और इन्वेस्टेड ही करता जा रहा हूँ।
और अगर आप मेरे से पूछोगे तो मैं आज भी बुलिश हूँ इसके ऊपर, मैं पूरे पूरे बीएफएसआई इंडेक्स के ऊपर ही बुलिश हूँ कि भाई आने वाले टाइम पे बीएफएसआई तो चलेगा ही चलेगा। अगर इंडिया को ग्रो करना तो ये ग्रो करेगा, इसको ग्रो करने से तो कोई भी नहीं रोक सकता। आठ दस पंद्रह परसेंट का करेक्शन कभी भी हो सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे डिफेंस है, हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, डिफेंस है बीस परसेंट गिर गया, लेकिन वहां पर मैं नेगेटिव हूं, लेकिन बीएफएसआई में यहाँ पे पॉजिटिव हूँ, इवन आठ परसेंट की गिरावट के बाद भी, जैसा आपने लिखा। क्यों? क्योंकि जो ग्रोथ है वो अभी बाकी है बैंकिंग एंड फाइनेंस सर्विसेज के अंदर, लेकिन जो ग्रोथ है वो डिफेंस के अंदर ऑलरेडी हो चुकी है। तो जहां हो चुकी है वहां पे गिरावट हुई तो एक दिक्कत है कि भाई रिवर्सल नहीं आया तो फंस गए, लेकिन जो गिरा ही कम है वहां पे रिवर्सल आने के चांसेस हाई हैं, तो वहां पे पैसा बनने के चांसेस हाई हैं। तो मेरे हिसाब से क्वांट बीएफएसआई हो या कोई भी बैंकिंग फाइनेंस सर्विसेज वाला म्यूचुअल फंड हो, आ, तो अच्छा है, आईटी है, कंज्यूमर है, अच्छा है, यहाँ पे इन्वेस्टेड रहना बढ़िया बात है। इवन आप देखोगे जब मार्केट रिकवर करेगी तो ये सबसे ज्यादा तेजी से रिकवर करते हैं, बाकी के सेगमेंट इतने ज्यादा तेजी से रिकवर नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि वैल्यूएशन एक कंसर्न है बाकी सारे सेगमेंट के लिए, तो यहाँ तो वैल्यूएशन ऑलरेडी मरा हुआ, तो आपको इस तरीके से सोचना पड़ेगा। थोड़ी बहुत गिरावट हर जगह दिखेगी, हमेशा दिखेगी, इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। मैम सोनम जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं Nippon India small cap mutual fund चल नहीं रहा है सर, क्या करें? आप, आप मुझे बताओ क्या, क्या करोगे सर, आप, आप क्या करोगे? पूरी मार्केट नहीं चल रही है, आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं, निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप नहीं चल पा रहा तो क्या करोगे? कुछ नहीं चल रहा मेरे भाई, कुछ नहीं चल रहा, क्या, क्या, क्या निप्पॉन इंडिया बाकी सारे तो क्या ही नहीं चल रहा, क्या करोगे आप? तो अगर आप, ये तो होगी मजाक की बात, बट नहीं चल रहा तो नहीं चल रहा, चल जाएगा। क्यों चल जाएगा? क्योंकि यार मार्केट ही नहीं चल रही, इंडाइसेस ही नहीं चल रहे, निफ्टी नहीं चल रहा, निफ्टी 250 नहीं चल रहा, तो वो भी नहीं चल रहा, कोई बात नहीं, क्योंकि ढाई सौ कंपनियां, दो सौ कंपनियां तो उसमें भी है। तो थोड़ा बहुत टाइम दो, अंडर परफॉर्मेंस नहीं है म्यूचुअल फंड में। देखो बाजार गिरेगा ना तो आप बाजार के अंदर से रॉकेट कंपनी में लेकर के आओगे तो भाई वो भी गिरेगी, आप ये समझो। बाजार जब गिरता है तो सब गिरता है, लेकिन जब बाजार चढ़ता है तो भाई आपकी कंपनियां पहले चढ़नी चाहिए। ये है, ये गेम है, और इस गेम में निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप अभी तक तो बेस्ट दिखता है। अंडर परफॉर्मेंस अभी तक नहीं है, हाँ थोड़ी बहुत अंडर परफॉर्मेंस ईयरली लेवल पे दिख रही है, लेकिन अपने बेंचमार्क को बीट कर रहा है। लेकिन अगर आप कंपेयर करोगे बंधन से कि भाई बंधन टॉप परफॉर्मिंग था चार महीने पहले या एक साल पहले, भाई कौन टॉप परफॉर्मिंग था, आज कौन का है नहीं पता किसी को। इससे दो चार साल पहले देखोगे निप्पॉन टॉप परफॉर्मिंग था, आज निप्पॉन भी गिर गया। सो टॉप परफॉर्मिंग हमेशा चेंज होते रहते हैं, आपको हमेशा टॉप परफॉर्मिंग नहीं, कंसिस्टेंसी के साथ जाना। सो कंसिस्टेंसी आपको देखनी पड़ेगी, कंसिस्टेंसी निप्पॉन में है, निप्पॉन ने पहले भी दिखाया है, चल जाएगा, ऐसी कोई डरने वाली बात नहीं है मेरे भाई, टेंशन मत लो, पैसा बना करके रखो, इन्वेस्टेड रहो। बेच बाच के चले जाओगे तो कहाँ डालोगे पैसा? जहां पे भी पैसा डालोगे बाजार गिरेगा तो पैसा नेगेटिव में ही जाएगा। और बढ़िया चीज ये है कि अगर आपने पहले का पैसा डाला हुआ है, आपका प्रॉफिट नेगेटिव होगा तो आपको लगेगा यार फिर भी मैं थोड़ा बहुत तो पॉजिटिव में हूँ। आपने फ्रेश पैसा डाला वो गिर गया तो इंसान को लगता है अरे यार ये तो नेगेटिव हो गया, ठीक है। तो ये मेंटल है, ये साइकिक लेवल पर है, ये भी आपको सोचना पड़ेगा। बट हाँ ठीक है, थोड़ा बहुत गिरावट चलता है यार, इतनी कोई डरने वाली बात नहीं है। और अभी तक जो मार्केट आज की वो तो पॉजिटिव ही दिख रही है। सो ये कुछ क्वेश्चन है जो मुझे आज की वीडियो के अंदर लेने थे। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.